देखिए यह है एक सरकल इसे थोड़ी ही दूर पर एक है पॉइंट भाई यहां से दो टेंजन्ट गई एक टेंजन्ट तो यह है और एक टेंजन्ट यह है ठीक है यहां पे है बीच में सेंटर हो हमने भाई इस वरी टेंजन्ट से इसको मिला दिया इस नाम देदिया पी ए और इस सेंटर से टेंजन्ट को मिला दिया इसको मिला दिया भी ठीक अब यह कह रहा है कि यह तो यह पी अन पी वी फॉम पॉइंट पी इस पॉइंट पी से दुगा सरकल पे सेंटर हो और इंक्लाइंड इस दिचेदर ने एक टीडिक्री यह दोनों आंगल कॉंगुरेंट होते हैं कॉंगुरेंट होने से क्या होता है कि यह टोटल एंगल कितने डीडिक्री तो हाफ में डिवेड़े जागा तो यह 40 यह भी 40 अब भी मैंने आपको बताया था कि अगर इसके पहले लिए कोश्न बताया था मैंने नहीं देखा तो आप देख क्कोश्न हो दोनों एंगल कीतना होता है दिग्री मतलब यह एंगल कितने डीडिक्री होगा भाई अगर हंडरेड होगा तो यह 50 और यह भी कितना होगा ओधी है लिए सोन में थेको यह सरकल है कि यहां से थोड़ी दूर पर यह पॉइंट है मैंने बोला यह वाला एंगल 80 डिग्री कित्य डिग्री 80 तो भाई यह वाला एंगल 100 डिग्री होगा कि नहीं होगा क्यों क्योंकि दोनों एंगल को एट करने पर 180 आना चाहिए यह भी हमने लास्ट आलेस में सीखा था अब ध्यान से दिखो अगर मैं इसको हाफ कर दूं तो यह वाला एंगल कित्य डिग्री हो जाएगा बाई हाफ हो जाएगा 100 का 50 100 का 50 तो यह तो हमसे पूछा है तो यह आगया हमारा अंसर कितना 50 है कि एसको सॉल्फ कर देना है